चित्रांकन। कैसा चित्रांकन किया है चित्रकार? तेरी यह सारी चित्रकारी लोक के लिए असामयिक, अनुपयुक्त और अहितकर सिद्ध होगी। जान पड़ता है तेरे रंगों में चटक ही है, स्थायित्व नहीं। तेरी लेखनी में लचक ही है, बल नहीं। इसी कारण तू अपने प्रयासों में असफल हुआ है। यह कैसा चित्र खींचा है भाई? यह तो किसी रंग महल का चित्र जान पड़ता है। सजावट तो खूब दिखाई है। गगन स्पर्शी गुंबदों और कनक कंगूरों की छटा सचमुच निराली और चित्ताकर्षणी है। छज्जे क्या ही मनमोहक हैं। इन झरोखों से क्या ये मधुहिलवा चंद्रमुखियाँ झाँक रही हैं? अच्छा, यह दरबार का दृश्य है। ये कैसे राजा हैं? छात्र तेज तो इनमें लेश मात्र भी नहीं। अस्तु, पीछे छत्र तना हुआ है। आसपास चाटुकार सरदार और मंत्री हाथ जोड़े खड़े हैं। सामने एक लावण्यवती वारांगना नृत्य कर रही है। उसके कुटिल कटाक्ष
और ललित हाव भावों पर।
दरबारी झूम से रहे हैं। राजा साहब को तो कुछ होश ही नहीं। बेचारे मखमली गद्दे पर लुढ़के पड़े हैं। एक हाथ में शराब का प्याला है और दूसरे में फूलों की गेंद। एक युवती तांबूल खिला रही है। तलवार पैरों के नीचे दबी पड़ी है। चित्र कौशल तो मेरा वास्तव में प्रशंसनीय है, पर है यह घृणित और विषाक्त। इस चित्रांकन का तुझे क्या पुरस्कार दिया जाए? पारितोषिक पाने के पहले अपनी कलुषित लेखनी तोड़कर फेंक दे, गंदे रंग उंडेल दे, निर्जीव उंगलियाँ काट डाल। तुझे कुछ खींचना ही है तो ऐसा चित्र खींच, एक उजड़ा हुआ ग्राम बना, उसमें खंडहर और टूटी फूटी झोपड़ियाँ हों, खेत और बाग झुलसे और उजड़े पड़े हों। एक और भीषण अग्नि धाएँ धाएँ करती हुई जीभ लपलपा रही हो। जहाँ तहां अत्याचार पीड़ित, पद दलित, अस्थि कंकाल पड़े हों। भूख के मारे नन्हे नन्हे बच्चे माताओं की गोद में कलप रहे हों। लूट खसोट और मारपीट हो रही हो। सर्वत्र सर्वनाश का साम्राज्य हो। चित्रकार, क्या ऐसा चित्र तू खींच सकेगा? यदि हाँ तो इसका पुरस्कार भी तुझे शीर्ष स्थानीय दिया जाएगा। यह कैसा चित्र खींचा है भाई?
यह तो किसी मानिनी नायिका का चित्र जान पड़ता है।
कोप भवन खूब बनाया है। इस स्फटिक शिला पर मैली सी सेज बिछी है।
मानिनी उसी पर करवट लिए पड़ी है।
सारा शरीर धुली धुसरित है, केश खुले हुए हैं, अंग पर एक भी आभूषण नहीं, सब के सब इधर उधर पड़े हैं।
पर एक सहेली पंखा झलती है और दूसरी हाथ पकड़े मना कर रही है।
पतिदेव पैरों पर लौट रहे हैं।
पर श्रीमती मानिनी देवी उस बेचारे की ओर देखती तक नहीं।
गरीब स्त्रैण पर व्रज टूट पड़ा है। अब मान गढ़ ढहे तो कैसे? चित्र कौशल तो मेरा वास्तव में प्रशंसनीय है, पर है यह सब घृणित और विषाक्त। इस चित्रांकन का तुझे क्या पुरस्कार दिया जाए? पारितोषिक पाने के पहले अपनी कलुषित लेखनी तोड़कर फेंक दे, गंदे रंग उंडेल दे, निर्जीव उंगलियाँ काट डाल। तुझे कुछ खींचना ही है तो ऐसा चित्र खींच, सबसे पहले एक शुभ मंदिर बना। देख, उसके चारों ओर अग्निदेव प्रखर ज्वालाएँ उगल रहे हों।
मंदिर में एक प्रलयंकारिणी महाशक्ति प्रतिष्ठित हो।
उसके ज्वलंत नेत्रों से वही शिखा निकल रही हो। अट्टाहास की मुद्रा हो, दांतों में बिजली सी कौंधती हो, हृदय पर लाल फूलों का हार पड़ा हो, साड़ी भी लाल ही हो, सारा शरीर रुधिर से लथपथ हो, केश पैरों तक लहरा रहे हो, एक हाथ अनाथ भक्तों के मस्तक पर हो, दूसरे हाथ में हो रक्त रंजित कराल कृपाण, मंदिर में अखंड तेज।
और प्रचंड पराक्रम का साम्राज्य हो।
चित्रकार, क्या ऐसा चित्र तू खींच सकेगा? यदि हाँ तो इसका पुरस्कार भी शीर्ष स्थानीय दिया जाएगा। यह कैसा चित्र खींचा है भाई? यह तो किसी सुरम्य उद्यान का चित्र जान पड़ता है। रचना तो खूब दिखाई है। लहलही लताओं के मंडप और गह गहे गहवर के ग्रीष्म भवन सचमुच ही अनुपम है। क्यारियों की छटा कुछ निराली है। गमलों की सजावट देखने योग्य है। माधवी निकुंज क्या ही मनोमुग्धकारी है। कहीं डालों पर रंग बिरंगे पक्षी बैठे हैं तो कहीं पंख फैलाए मोर नाच रहे हैं। इधर कुछ मनचले रसिकंजन हिंडोलों पर झूल रहे हैं। उधर उस पदम सरोवर में कुछ निर्लज नवयुवक केली कल्लोल कर रहे हैं। अच्छा यह जल विहार का दृश्य है। कोई कमल की नली से पानी गुड़गुड़ा रहा है तो कोई अदर्द मुकुलित कलियों को तोड़ तोड़ कर उछाल रहा है। माधवी निकुंज में गानवाद्य भी हो रहा है। इस चित्र को देखकर रसिक मंडली अवश्य कह उठेगी कि चित्रकार ने कलम तोड़ दी है। तेरा चित्र कौशल है भी प्रशंसनीय, पर है यह सब घृणित और विषाक्त। इस चित्रांकन का तुझे क्या पुरस्कार दिया जाए? परितोषक पाने के पहले अपनी कलुषित लेखनी तोड़कर फेंक दे, गंदे रंग उंडेल दे, निर्जीव उंगलियाँ काट डाल। तुझे कुछ खींचना ही है तो ऐसा चित्र खींच। एक सघन वन खंड बना, वह प्रांत पहाड़ी हो, वहाँ एक निर्मल नदी भी बहती हो। तीर के वृक्ष झुककर उसके सुशील मन से आचमन कर रहे हों। नदी के तट पर एक ओर हष्ट पुष्ट गायें पानी पीती हों और दूसरी ओर छोटे छोटे मृगवासक नव दूर व टूंग रहे हों। समय प्रभात का हो, प्राची को लालिमा से रंग देना इधर उधर पक्षी उड़ रहे हों। कहीं ऋषियों और ब्रह्मचारियों का स्नान हो रहा हो तो कहीं संध्या पूजा, कहीं स्वाध्याय होता हो तो कहीं हवन। निर्धूम अग्निखंड के समान ब्रह्मचारियों के मुखमंडल पर ज्वलंत ओप दिप रहा हो। तपोधन ऋषियों के नेत्रों से शांति और आनंद की धारा बहती हो। सारांश, सर्वत्र विश्व प्रेम का साम्राज्य हो। चित्रकार, क्या ऐसा चित्र तू खींच सकेगा? यदि हाँ तो इसका पुरस्कार भी तुझे शीर्ष स्थानीय दिया जाएगा।